33% बस इतना होगा आप लोग का syllabus का reduction और वो भी 33% exactly नहीं कहा गया है एक barrier दिया गया है, range दिया गया है कहा गया है 25 to 33% reduction होगा syllabus में पता नहीं, अब इससे आप लोग को फाइदा होगा कि नहीं होगा उपर से जो meeting हुआ है उसमें ये कहा गया है कि chapter एक भी reduction नहीं होगा full chapter एक भी नहीं हटा जाएगा मतलब हम लोग क्या सोच रहे हैं थी कि 33% reduction होगा तो उसमें से 50, समझे लिजे आपका 10 chapter अगर है उसका 33% reduction हो रहा है 30% मालीजे तो 7 chapters आप लोग को पढ़ना है, 3 chapter हट जाएगा पुरा पुरी तो कुछ बचे डर रहे थे कि पुरा पढ़े कि नहीं पढ़े अभी से जो chapter पढ़ रहे हैं first, 2, 3 chapter ही गायब ना कर दे कहीं तो एक डर का माहूल था है कि कहीं जो पढ़ रहे हैं वहीं ना हट जाए तो कुछ लोग इंतिजार कर रहे थे कि आही जाने देते हैं reduction in syllabus क्या हो रहा नहीं हो रहा उसके बाद पढ़ना start करेंगे पर अब आपको हर एक chapter पढ़ना है पढ़ने लग जाईए और मैं कहूंगा और speedly और तेजी से पढ़ने लग जाईए क्योंकि जो reduction होगा वो एक भी chapter का reduction आपका नहीं होगा जो 33 मतलब 25 to 33 परसंट का जो भी reduction हो रहा है वो topic wise हो रहा है और वो भी कैसा topic जो irrelevant topic है मतलब जिसको हटाने से कोई फरक नहीं पड़ेगा knowledge में कमी नहीं आएगा मतलब जो topic से मतलब अगर आप देखें इस बात का मतलब कहा गया क्या कि वो topic हटाया जाएगा वो topic हटाया जाएगा जो irrelevant है जो मतलब जिसका knowledge आपको नहीं भी मिले तो it's okay चलेगा इसके पीछे का बात सुनी इसके पीछे का बात यह है कि अगर irrelevant topic है तो उस topic से questions भी कम आते थे पहले भी अगर chapter हटना देता तो आपको फाइदा क्या होता कि समय लिजे आप 5 chapter पढ़के जा रहे हैं मतलब 5 chapter आपको पढ़ना था इस chapter से 5 number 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 और इस chapter से 5 number टोटल 25 numbers आपको मिलता 5 chapter पढ़ने के बाद ठीक अभी क्या हो रहा है वाले हैं तो आप 25 स्कोर कर रहे थे जो पहले 5 चाप्टर्स पढ़के वो अभी आप स्कोर कर पाते तीन ही चाप्टर्स पढ़के पर वो लोग क्या कर रहे हैं सिवेसी वाले क्या कर रहे हैं कि चाप्टर्स एक भी नहीं हटा रहे हैं अब इस 5 चाप्टर्स में से वो वो ट टॉपिक्स बट बबस हटा दे रहे हैं जो टॉपिक एरिलेवेंट था जिससे कोईश्चन ऐसे भी नहीं आता था तो उससे पता नहीं आप लोगो क्या फाइदा होगा आप लोग बस यह जानके रखिए कि आपको पूरा ही पढ़ना है फुल सेलेबस आप लोगों को पढ़ना है तो अभी से पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए यह सोचना बंद कर दीजिए कि कुछ सेलेबस में रिडेक्शन होगा भी और जो होगा वो आपके लिए कोई फाइदा नहीं होगा मुझे लगता आपको कोई फरक भी पढ़ेगा उससे तो इतना बस जानना है आपको कि पूरा ही पढ़ना है छोड़ना कुछ भी नहीं है हर चीज़ पढ़ना है जो छोड़ा बोटा टॉपिक्स आपके लिए हटा देगा वो भी आपको एक मतलब कहा गया है पता है कि उसमें उसमें आपको कहा गया कि वह सेल्फ स्टडी वाला कुछ भी होता है उसमें वह सब चीज पुछा जाएगा बाद में वह भी बताया गया कि नहीं वह सब प्रेशर होगा स्टूरेंट्स लोग का तो साथ वह भी हटा जाएगा पर 33 पर इतना श्यौर रखिए यह 33% का रेडक्शन या कि 25-33% का रेडक्शन हो रहा है उसमें चाप्टर्स रेडक्शन नहीं होगा टापिक वाइस रेडक्शन होगा तो इसलिए आप लोग यह सोचना बंद कीजिए कि पहले देख लेते हैं रेडक्शन क्या और उसके बाद पढ़ना स्टार्ट करेंगे कि उससे बहुत ज्यादा नुकसान होगा आपको बहुत ज्यादा मतब क्या बहुत सकते हैं धक्का मिल सकता है बाद में जाके कि अरे हम लोग कुछ यह सोच रहे तो और हो कुछ और रहा है इसलिए पढ़ना हर चीज स्टार्ट कर दिजिए आप लोगे टूजेट 100% सिलबस अभी पड़ सकते हैं वह सकता है आपको समझ में मतब आ भी गया होगा कि वह बहुत ही इर्रेलेवेंट सचाट अपक्स हटाएगा जो टॉपिक थोड़ा सा इसको समझने में थोड़ा सा दिक्कत आता है मान लीजिए वह टॉपिक नहीं हटने वाला क्योंकि वह रिलेवेंट तो जिससे question हर साल पुझा जाता है जो important topics है वो सब नहीं हटा जा रहा है क्या हटा जा रहा है तो जो topic irrelevant है तो भाई पढ़ना स्टार्ट करो जुलाई हो गया आपके पास समय भी कम है पढ़ना पूरा ही है जो आपको अप्रिल से पढ़ना थो अब आपको जुलाई से पढ update आता है कुछ मैं आपको update करूंगा official news reduction का कुछ बच्चे comment कर रहे थे class 10 के कि कुछ कुछ चैनल्स जो है वो ये वीडियो बना रहे हैं कि math से mensuration हटा दिया गया triangles हटा दिया गया अरे भाई views पाने के लिए कुछ कुछ चैनल्स बना देते हैं ऐसा आप हमेशा अपना time waste मत किजिए वीडियो देखके क्या हटाया गया क्या नहीं हटाया गया मैं आपको official news जैसे ही आगा मैं आपको बता दूंगा authentic वाला news और अगर आप पटा news देखना ही है हार एक चैनल का कि क्या हटाया गया देख लिए जानने के लिए देखिए यह वह जो भी है अगर आपको देखना ही है तो आप माइंट्रेस जब कर रहे होंगे जब आप नहीं पढ़ रहे होंगे तब आप देख सकते हैं पढ़ाई को बीच में छ चैनल क्या क्या हटाय जा रहा है उसके अभी NCRT CBC काम कर रहा है और जल्दी ही हटाया जाएगा पर जल्दी मतलब एक दो महना एक महना लग जाएगा साइद मेरे साब से वन मंत के बाद ही वो रेडक्शन वाला जो भी आएगा ऑफिसल लोटिफिकिसन आएगा और उसमें अधिक और प्रोपोसल आया है मतलब बात चल रहा है जो में बात चला है वह है कि कुश्चिन का पैटर्न जो होने वाला है तो अधर्टिवन में वह पैटर्न में रिडक्शन पैटर्न का पैटर्न में चैंजिंग आएगा तो कहा जा रहा है कि 50% objective मतलब एम सी क्यूं इंट चाहिए होता है आपको सही करने के लिए गलत हुआ तो गया ऐसा वाला हाल स्टेप मार्किंग नहीं रहता है तो अगर 50 मांस 50 मांस एपसी क्यूं कर देता है आप लोग यह सोचके कि थोड़ा सा अच्छा सहूलियत रहेगा आप लोगो आपको उसका उल्टाप पढ़ेगा क्योंकि आपको और डिटेल्स पर चाप्टर पढ़ना होगा और गलती होने का चांस ज्यादा रहेगा स्टेप मार्किंग नहीं मिलेगा मतलब कुछ बच्चों के लिए तो अच्छा है पर जो बच्चे थोड़े से मतलब B कैटेगरी मतलब समझ लीजे थोड़ा सा कम पढ होंगा तब तक आप लोग निश्चिंत होके सारा चाप्टर्स पर डालिए तब तक के लिए धन्यवाद थैंक्यू बाई